अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि हमारे देश की राष्ट्रपति साहिबा द्रौपदी मुर्मू ने विचाराधीन कैदियों का मुद्दा उठाया था। अब आप लोग कहोगे कि विचाराधीन कैदी कौन होते हैं? तो विचाराधीन कैदी का मत, सीधा सा मतलब होता है ऐसे कैदी, ऐसा व्यक्ति जिसे अदालत ने दोषी करार नहीं दिया हो और उसके खिलाफ चल रहा मामला अदालत में लंबित हो और उसे उठाकर जेल में डाल दिया गया हो। और इस तरह के आप लोग कई मामले देखते हैं। आप देखिए, किसी पर आरोप लगता है, उसे उठाकर एफआईआर होती है उस पर और उसे बंद कर दिया जाता है उठाकर जेल में, और उसका जो मामला रहता है, केस रहता है, वो पेंडिंग में पड़ा रहता है। और आप देखेंगे सालों गुजर जाते हैं उस अदालत में मुकदमे को चलते हुए। और ऐसे कई मामले सामने आए कि 10 से 20 साल गुजरने के बाद जब उस केस का फैसला हुआ तो कह दिया गया है कि वो निर्दोष था, उसने कोई गलत नहीं किया था। तो आप सोचिए कि आपने आधे से अधिक उसकी उम्र आप देखिए जेल में ही काटवा लिया आपने 10 से 20 साल। तो यही मामला बना हुआ है। और आप देखिए कि ये वो लोग होते हैं जो मध्यम परिवार से, गरीब परिवार से हैं, जिनके पास बेहतर वकील, बेहतर इस तरह की सुविधाएँ लेने की हैसियत नहीं है, आर्थिक स्थिति नहीं है, वही लोग जेलों में बंद रहते हैं। और जो बड़े होते हैं, चतुर होते हैं, वो तो आप देखते हैं कि छूट ही जाते हैं। तो उनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। और राष्ट्रपति के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि देश की पहली आदिवासी बनी है, आदिवासी राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू। उड़ीसा राज्य से संबंध रखने वाली पहली राष्ट्रपति है और देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू। पहली कौन थी ये आप लोग नीचे बताइएगा। और संविधान का अगर आप लोग भाग पाँच पढ़े और इसमें अनुच्छेद बावन पढ़े, 52, तो इसमें भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है। और आप सभी को मालूम होगा कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा होता है। मनोनीत सदस्य इसमें भाग नहीं लेते, ये आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग देखिए इनके मामले की बात करें तो विचाराधीन कैदी वह व्यक्ति होता है, बता चुका हूं, और जिसमें वर्तमान में मुकदमा चल रहा है, यानी कि आरोप है उस पर, और जिसे मुकदमे की प्रतीक्षा करते हुए रिमांड पर रखा गया है, या एक व्यक्ति जो न्यायालय में विचाराधीन है, वो बाहर नहीं है, जेल के बाहर नहीं है, जेल में बंद है। और विधि आयोग की अठहत्तरवीं रिपोर्ट में विचाराधीन कैदी की परिभाषा की में जांच के दौरान न्यायिक हिरासत की कैद व्यक्ति को भी शामिल किया गया है। और आप देखते हैं कि कई मामले आरोप लग जाता है। आरोप लगना बड़ी बात नहीं है, आरोप सिद्ध होने और आरोप लगने में जमीन आसमान का फर्क है।
कई ईमानदारों पर भी आरोप लग जाता है और बाद में वो निर्दोष पाए जाते हैं। अगर हम विधि आयोग की बात करें तो आप देखेंगे कि पहली बार 1834 में इसकी स्थापना हुई थी, ये आप लोग याद रखिएगा। लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। भारत में अगर विचाराधीन कैदियों की स्थिति की बात करें तो राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार पिछले 10 वर्षों में जेलों में विचाराधीन कैदियों की संख्या लगातार बढ़ रही है। 2021 में चरम पर पहुंच गई। और आपने देखा होगा कोरोना महामारी आई थी तो बहुत सारे लोगों को जमानत भी दे दी गई थी, छोड़ भी दिया गया था। अब आप लोग कहोगे कि एनसीआरबी क्या है, ये राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो। इस तरह की छोटी-छोटी जो संस्थाएं होती हैं उनके बारे में भी याद रखा करिएगा, उनसे कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेता है आपकी परीक्षाओं में। तो national national crime record bureau की स्थापना 11 मार्च 1986 में हुई थी, ये आप लोग याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को दिल्ली में देखने को मिल जाएगा। 2020 में देश के सभी जेल कैदियों में लगभग 76% विचाराधीन थे, जिनमें से लगभग 68% या तो निरक्षर थे या स्कूल छोड़ने वाले थे। यानी कि कहने का सीधा सा मतलब आप लोग समझिए, 100 व्यक्तियों में आप देखिए क्या है, 100 टोटल कैदी है, जिनमें से आप देखिए 76 कैदी अभी उन पर आरोप तय नहीं हुआ है, विचाराधीन है, अदालत में उनका मामला पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो आप लोग अभी ये नहीं कह सकते कि उन्होंने कोई गलत किया है या वो दोषी है, आरोपी है, अभी आरोप लगा है उन पर, आरोप सिद्ध नहीं हुआ है। और इनमें आप देखिए कि अड़सठ परसेंट या निरक्षर है या तो आप देखिए स्कूल छोड़ दिया है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि उनकी स्थिति बहुत ही दयनीय है। आर्थिक स्थिति देख लीजिए, चाहे शैक्षणिक या सामाजिक स्थिति देख लीजिए। दिल्ली एवं जम्मू कश्मीर में जेलों में विचाराधीन कैदियों का उच्चतम अनुपात इक्यानवे परसेंट पाया गया है और इसके बाद बिहार और पंजाब में पचासी और उड़ीसा में तिरासी था। यानी कि कहने का मतलब है कि बिहार में अगर सौ लोग बंद हैं तो उनमें से पचासी ऐसे लोग हैं जे जो आप देखिए अभी ना ये हम लोग कह सकते हैं कि वो निर्दोष है, ना ही ये कह सकते हैं कि वो दोषी है, उनका मामला पेंडिंग में बना हुआ है। और सभी विचाराधीन कैदियों में से लगभग 27 परसेंट निरक्षर पाए जाते हैं और 21 परसेंट से दस ने दसवीं कक्षा से पहले पढ़ाई छोड़ दी थी। और चुनौतियों की बात करें इनके सामने तो संसाधनहीन कैदी है ये, कई गरीब और संसाधनहीन हीन विचाराधीन कैदी है जिन्हें असंगत रूप से गिरफ्तार किया जा रहा है और नियमित रूप से जेलों में न्यायिक हिरासत में भेजा जा रहा है। वे या तो आर्थिक संसाधनों की कमी के कारण या बाहरी सामाजिक कलंक के डर से जमानत लेने और सुरक्षित करने में असमर्थ हैं। और आप देखिए कि इस तरह के मामले आप सोचिए किसी पर आरोप लग जाता है तो उसे समाज में किस तरह से देखा जाता है ये आप सभी जानते हैं, भले उसने वो किया हो काम या ना किया हो, लेकिन आप देखिए कि उसे हमारे यहाँ हमारे देश में आरोप अगर तय होता है ना तो उसे दोषी की तरह एक तरह से ट्रीटमेंट करने लगते हैं लोग।
और आप देखिए उनकी आर्थिक संसाधन नहीं है उनके पास कि वो एक अच्छा वकील कर सके और अपना केस लड़वा सके, तो वो आप देखते हैं अधिकतर जेल में ही डले रहते हैं। जेल में हिंसा और दुर्व्यवहार। जेल अक्सर लोगों के लिए खतरनाक स्थान होते हैं और यह हिंसक भी स्थानिक और दंगे आम होते हैं। कई घटनाएँ आती रहती हैं सामने। भारत में आमतौर जेल अधिकारियों द्वारा शारीरिक दुर्व्यवहार और न्यायिक यातनाएँ देखी जाती हैं और जेल प्राधिकरण के किसी भी आचरण को अपराध नहीं माना जाता है और जिससे प्राधिकरण लापरवाही से कार्य करता है और जिससे परिणाम स्वरूप कैदियों की मौत हो सकती है। और आप देखिए हमारे यहाँ मानव अधिकार जो कार्यकर्ता रहते हैं या संगठन रहते हैं वो भी चिंता जताते रहते हैं इस पर कि हमारे देश के जेलों की स्थिति बहुत ही दयनीय है। आप देखिए वहाँ भेड़ बकरियों की तरह भरा गया है लोगों को। स्वास्थ्य समस्याएँ, तो अधिकांश जेलों में भीड़ भाड़ और कैदियों को सुरक्षित एवं स्वस्थ परिस्थितियों परिस्थितियों में रखने के लिए पर्याप्त जगह की कमी समस की कमी की समस्या है। और अस्वास्थ्यकर परिस्थितियों में लोग एक दूसरे के साथ तंग हो जाते हैं और संक्रामक और संचारी रोग आसानी से फैल जाते हैं। और उदाहरण के लिए जैसे टीबी हो गया, तपेदिक हो गया, इसका प्रचार। परिवारों की पीड़ा और सामाजिक कलंक, तो कई बार कैदी का परिवार गरीबी गरीबी में मजबूर हो जाता है और बच्चे भटक जाते हैं। मान लीजिए किसी परिवार में आप देखिए पहले से ही उसकी आर्थिक स्थिति बहुत बुरी बनी हुई थी और आप देखिए कि उसका मुखिया ही जेल चला गया, तो आप देखेंगे उसके जो उस पर निर्भर होंगे उनकी स्थिति क्या हो जाएगी आप सभी जान सकते हैं, समझ सकते हैं। परिवार को सामाजिक कलंक और सामाजिक बहिष्कार का भी सामना करना पड़ता है। अब आप देखिए उस पर एफआईआर हुई, उसे उठाकर जेल में डाल दिया गया किसी व्यक्ति को। और एक मामला आप लोगों ने हाल ही में आपने देखा होगा, भारत का ही है, हमारे ही देश का मामला है, उत्तर प्रदेश का। एक आप देखिए कि उस पर बलात्कार का आरोप तय होता है और बलात्कार आप देखते हैं कि इस तरह का रहता है कि समाज में उसे मतलब हीन दृष्टि से देखा जाता है और समाज की सबसे घटिया बुराई है, आप भी जानते हैं। लेकिन आप देखिए कि लंबे समय तक उसे जेल में रखा गया, बाद में उसका फैसला आया तो कह दिया गया कि वो निर्दोष है, उसे फंसाया गया था। तो आप सोचिए कि उसे उस पर क्या बीती होगी, उसकी आपने लोगों ने एक लंबा समय जेल में रख के काट लिया और सोचिए आप लोग कि समाज ने कब तक उसे ताने दिए होंगे, उसके परिवार को उसे, तो ये भी देखा जाता है। और जिससे परिस्थितियाँ परिवार को अपराध और दूसरे द्वारा शोषण की ओर प्रेरित करती है। और आप देखिए इसीलिए कहा जाता है कि हमारे न्यायपालिका को जल्दी कोई फैसला लेना चाहिए कि बहुत जल्दी आरोप तय हो जाए, अगर वो निर्दोष है तो छोड़ दिया जाए, आरोप यानी कि आप देखिए दोषी है तो उसे उठाकर जेल में डाल दिया जाए। और विशेष अधिकार प्राप्त वर्ग अक्सर इस स्थिति का फायदा उठाकर शेष परिवार के सदस्यों का पूरी तरह से शोषण करता है और यह बलात्कार या जबरन वेश्यावृत्ति का रूप भी ले सकता है।
विचाराधीन कैदियों को संवैधानिक संरक्षण क्या मिला हुआ है? तो राज्य का विषय है। भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची दो की प्रविष्टि चार के तहत जेल उसमें हिरासत में लिए गए व्यक्ति राज्य का विषय है। संविधान की सातवीं अनुसूची को आप लोग पढ़ते हैं ना, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, उन्हीं की बात हो रही है। जेल का प्रशासन और प्रबंधन संबंधित राज्य सरकार की ज़िम्मेदारी होती है। हालाँकि गृह मंत्रालय जेलों और कैदियों से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को नियमित मार्गदर्शन या सलाह देता है। अनुच्छेद उनतालीस ए क्या कहता है? नीति निर्देशक सिद्धांत आप लोग पढ़े, उन्हीं की बात हो रही है संविधान के भाग चार की। संविधान का अनुच्छेद उनतालीस से राज्य को यह सुरक्षित, सुनिश्चित करने का निर्देश देता है कि कानूनी प्रणाली का संचालन समान अवसर अवसर के आधार पर न्याय को बढ़ावा देता है और विशेष रूप से उपयुक्त कानून या योजनाओं द्वारा या फिर किसी अन्य तरीके से निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करेगा ताकि अवसरों को सुनिश्चित किया जा सके। आर्थिक या अन्य क्षमताओं, अक्षमताओं के कारण कोई भी नागरिक न्याय प्राप्त करने से वंचित नहीं किया जाए। ये आप देखिए राज्यों पर छोड़ा गया है कि हर व्यक्ति को न्यायिक एक तरह से आप देखिए कि उन्हें अवसर दिया जाए, उनके, उन्हें भी वकील उपलब्ध करवाया जाए। इसीलिए आप देखते हैं कि सरकारी वकील होते हैं, लेकिन आप देखते हैं राज्यों की मर्जी, राज्य देना चाहे तो दीजिए, नहीं देना है तो नहीं दीजिए। निःशुल्क कानूनी सहायता या निःशुल्क कानूनी सेवा का अधिकार संविधान द्वारा गारंटीकृत आवश्यक मौलिक अधिकार है। और अनुच्छेद 21 को आप लोग अगर पढ़ेंगे तो यह भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत उचित, निष्पक्ष और न्यायपूर्ण स्वतंत्रता का आधार है और जिसके अनुसार कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। इस संविधान के भाग तीन में आप लोग मौलिक अधिकार देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की क्या स्थिति है। जेल सुधार संबंधी सिफारिशें भी की जाती है और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा न्यायमूर्ति नियुक्त न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त अमिताभ रॉय समिति ने जेलों में सुधार के लिए निम्नलिखित सिफारिशें की थी। और सर्वोच्च न्यायालय की बात होती है तो सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है, सुप्रीम कोर्ट की बात होती है तो संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। और आप देखेंगे इनमें जो न्यायाधीश होते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल होती है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। भीड़ भाड़ संबंधी क्या सिफारिश की थी? तीव्र ट्रायल समिति की सिफारिशों में भीड़ भाड़ की अवांछित घटनाओं को कम करने के लिए तीव्र ट्रायल को सर्वोत्तम तरीके से एक माना एक माना गया है, यानी कि जल्दी से इनके निर्णय हो सके। और इसीलिए आप कहते हैं कि फास्ट कोर्ट बनाइए जिनसे आप देखें जो पेंडिंग में लाखों केस पड़े हुए हैं उनका निर्णय हो सके। वकील व कैदी अनुपात, प्रत्येक तीस कैदियों के लिए कम से कम एक वकील होना अनिवार्य है, जबकि वर्तमान में ऐसा नहीं, उल्टा बहुत बुरी स्थिति देखी जाती है।
और विशेष न्यायालय, पाँच वर्ष से अधिक समय से लंबे छोटे मोटे अपराधों से निपटने के लिए विशेष फास्ट ट्रैक न्यायालयों की स्थापना की जानी चाहिए। और इसके अलावा जिन अभियुक्तों पर छोटे मोटे अपराध लगाए गए हैं और जिन्हें जमानत दी गई है, लेकिन जो जमानत की व्यवस्था करने में असमर्थ है, उन्हें व्यक्तिगत पहचान बॉन्ड पर रिहा किया जाना चाहिए। स्थगन से बचाव, उन मामलों में स्थगन नहीं दिया जाना चाहिए जहाँ गवाह मौजूद है, और साथ ही प्ली बार्गेनिंग की अवधारणा जिसमें आरोपित कम सजा के बदले अपराध स्वीकार करता है को बड़ा बढ़ावा दिया जाना चाहिए। और कैदियों के लिए उदारता, प्रत्येक नए कैदी को जेल में अपने सप्ताह के दौरान अपने परिवार के सदस्यों को एक दिन निःशुल्क फोन कॉल करने की अनुमति दी जानी चाहिए। ये आप देख रहे हैं, अगर कोई जेल में बंद है, बहुत सारे आप देखिए कैदियों को ये भी मालूम नहीं रहता है कि उन्हें सप्ताह में एक दिन अपने परिवार से बात करने की अनुमति होगी। कानूनी सहायता, तो कैदियों को प्रभावी कानूनी सहायता प्रदान करना और कैदियों को व्यवसायिक कौशल और शिक्षा प्रदान करने हेतु आवश्यक कदम उठाना चाहिए। आईसीटी का उपयोग, परीक्षण के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का उपयोग करना चाहिए। विकल्प, अपराधियों को जेल भेजने के बजाय अदालतों को उनकी विवेकाधीन शक्तियों का उपयोग कर जुर्माना और चेतावना भी, चेतावनी भी दी जा सकती है। हर किसी को उठाकर जेल में बंद मत करिए। इसके अलावा न्यायालयों को पूर्व परीक्षण चरण में अथवा परिस्थितियों परिस्थितियों के अनुरूप अपराधियों को परिवीक्षा, प्रोबेशन पर रिहा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। 2017 में भारत के विधि आयोग ने सिफारिश की थी कि जन जिन विचाराधीन कैदियों ने सात साल तक के कारावास के अपराधों के लिए अपने अधिकतम सजा का एक तिहाई हिस्सा पूरा कर लिया है, उन्हें जमानत पर रिहा कर देना चाहिए। लेकिन ऐसा होता हो तब तो आगे क्या राय हो सकती है? तो विचाराधीन कैदी कई प्रकार कई प्रकार असफलताओं के शिकार होते हैं, जिनकी शुरुआत अनुचित अपराधीकरण से शुरू होती है। इसके बाद अंधाधुंध गिरफ्तारियां, कमजोर जमानत संबंधी अधिकार, लोक अदालतों के माध्यम से अपर्याप्त या अस्पष्ट रूप से मामले का निपटान। और इस संबंध में एक समग्र विधायी सुधार की आवश्यकता है, जिसका उद्देश्य व्यक्तिगत स्वतंत्रता का विस्तार करना। और आरोपित विचाराधीन कैदियों के मामले में पुलिस जांच की समय सीमा के संबंध में सीआरपीसी की धारा एक सौ सड़सठ के प्रावधानों का पुलिस और अदालतें दोनों में सख्ती से पालन किया जाना चाहिए। रिमांड की समय सीमा में स्वतः वृद्धि पर नियंत्रण करना होगा, जो केवल अधिकारियों की सुविधा के लिए दिया जाता है। और प्राधिकारियों की सुविधा मात्र हेतु अनुच्छेद 21 के तहत संवैधानिक गारंटियों का अधिक अति अधिक्रमण नहीं किया जाना चाहिए। और संबंधित विधा विधानिक प्रावधानों को लागू करके विचाराधीन कैदियों के अधिकार अधिकारों के बारे में न्यायिक निर्णयों, गिरफ्तारी और जमानत देने और जेल सुधारों पर विभिन्न समितियों की सिफारिशों को लागू करके विचाराधीन कैदियों की संख्या कम करने पर जोर दिया जाना चाहिए। तो ये पूरी कहानी है एक किन की, विचाराधीन कैदियों के बारे में, उनकी स्थिति के बारे में। अब इतने सब हम लोग कहानी देख चुके हैं, इसमें कुछ बदलाव हो, कुछ सरकार कदम उठाए, कुछ न्यायपालिकाएं कदम उठाएँ, तब कोई रिजल्ट निकलेगा। अकेले बातें कर लेने से कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ी बड़ी बातें होती रहती हैं।
चलिए और कोई टॉपिक हो तो उस पर अगर बात करनी हो तो आप नाम बता सकते हैं, ठीक है।